Hello friends, welcome to another video. काफ़ी दिनों के बाद आज वीडियो बना रहा हूँ। एक छोटा सा अपडेट देना चाहूँगा पहले। सब लोगों को पता है Crypto का बेयर मार्केट चालू है, यानी कि डाउनफॉल चालू है, और ये सबसे सही टाइम होता है Crypto ट्रेडिंग के बारे में सीखना, Crypto के बारे में सीखना, इन्वेस्टमेंट्स के बारे में सीखना। तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस पाइपलाइन में है, अब से कंसिस्टेंटली आप लोगों के लिए वीडियोस अपलोड करूँगा। तो अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, और ये वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आती है तो लाइक करना मत भूलना। आते हैं हम लोग टॉपिक की तरफ में। सबको पता है trading view सबसे एडवांस चार्टिंग वेबसाइट है। जैसे कि ये आप इंटरफेस देख सकते हो, ये इसका वेबसाइट व्यू है। तो यही वेबसाइट को हम coindcx में कैसे देखें, ये होने वाला है आज का टॉपिक। तो सब कुछ लोग बोलते हैं कि मैं coindcx को इतना प्रमोट क्यों करता हूँ, because coindcx को अगर WazirX के साथ में हम लोग कंपेयर करते हैं तो coindcx में कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो WazirX में नहीं है, जो कि मुझे पर्सनली पसंद आते हैं, और WazirX में भी कुछ ऐसी बातें हैं जो coindcx में नहीं है। तो आते हैं हमारे टॉपिक की तरफ कि ये trading view का चार्ट हम लोग coindcx पे कैसे देखें। तो उस, उसके लिए मैं लेके चलता हूँ आप लोगों को मेरे मोबाइल स्क्रीन पे, जहाँ पे हम लोग देखेंगे कि ये ट्यूटोरियल कैसे वर्क करता है। तो कुछ ऐसा आता है coindcx का इंटरफेस। तो आपको जो भी कॉइन चाहिए आप प्राइजेस पे क्लिक करो, उसके बाद में कोई भी जो भी आपको कॉइन का देखना है उस पर क्लिक करो। फॉर एग्जांपल मैं सिलेक्ट करता हूँ इथेरियम को। जैसे आपने इथेरियम को सिलेक्ट किया, कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो जिसमें आपको सिलेक्ट करना है view price chart and details के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको ऐसे लाइन चार्ट दिखेगा जो कि काफ़ी टाइम से आता था, बट यहाँ पे देखो आपको एक ये वाला जो ऑप्शन होगा इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप कैंडल्स के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा candle sticks, candle stick charts का, जो कि हमको चाहिए था। इसको बोला जाता है candle stick charts. अगर आपको इंटरफेस चेंज करना है, कैंडल्स नहीं चाहिए, आपको कुछ और चाहिए, लाइन चार्ट हो गया, बार चार्ट हो गया, आप वो कर सकते हो। बट सबसे इजी जो चार्ट होता है वो कैंडल्स का ही चार्ट होता है। आप इसको ऑपरेट कैसे करते हैं, सबसे पहले आप यहाँ से टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हो। मैंने पर डे का रखा है, आप पर आवर का भी रख सकते हो, ठीक है। आवरली बेसिस पे आपके सामने जितना स्क्रीन प्रेजेंट हो रहा है उसका हाई और उसका लो ऑलरेडी प्रेजेंट है। अगर आपको उस पर भी एक लाइन बनानी है जो कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, सेटिंग्स में जाओ, high and low price line पे क्लिक कर दो, ओके, देखो लाइंस बन गई, ऊपर हाई की लाइन बन गई और नीचे लो की लाइन बन गई, ठीक है। अब इसको कैंडल्स को मोटा छोटा आप कर सकते हो, जैसे जूम करते हैं वैसे अगर जूम करोगे तो कैंडल्स मोटी हो जाएगी और जूम आउट करोगे तो पतली हो जाएगी। ये जो साइड पे नंबर्स लिखे हुए हैं जो कि प्राइस है, उस पर क्लिक करके स्क्रॉल, उस पर क्लिक करके नीचे स्क्रॉल करोगे तो छोटा होता जाएगा और उसको क्लिक करके ऊपर स्क्रॉल करोगे तो बड़ा होता जाएगा। तो आपको जिस हिसाब से चाहिए आप उस हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद अगर आपको कुछ नहीं करना है, जैसे कि अंडो होता है, यहाँ पे क्लिक करो ये बैक चला जाएगा। फिर अगर आपको आगे जाना है तो वहाँ पे क्लिक करो, फिर से ऊपर फॉरवर्ड हो जाएगा। ये दो बटन से बैक एंड फॉरवर्ड के, ठीक है। अब उसके बाद आते हैं इंडिकेटर्स पे। आपको जो इंडिकेटर चाहिए आप वो इंडिकेटर लगा सकते हो। For example M A moving average, इस पर क्लिक करता हूँ मैं। इंडिकेटर्स के बारे में हम लोग किसी और वीडियो में सीखेंगे। जस्ट मैं क्लिक करते छोड़ दिया तो देखो दो बार गलती से क्लिक हो गया, दो एम ए आ गए। तो इसके सेटिंग्स में जाके आपको जो भी एम ए चाहिए आप वो कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल पचास दिन का एम ए लगा देता हूँ मैं यहाँ पे, देखो फिफ्टी डेज का एम ए आ गया यहाँ पे, ठीक है। उस हिसाब से आप टाइम चेंज कर सकते हो, इंडिकेटर चेंज कर सकते हो, बैक जा सकते हो, जो चाहिए आपको आप वो कर सकते हो। सेटिंग्स में जाके आप चेंज भी कर सकते हो कलर्स में, और अगर आपको हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल व्यू चेंज करना है आप यहाँ से वो भी कर सकते हो। देखो, और अगर आपको यहाँ पे कुछ बाय करना है, बाय ऑर्डर लगाना है, अब तो coindcx में लिमिट ऑर्डर्स भी आ गए हैं, तो आप यहाँ से जस्ट सिलेक्ट कर सकते हो इंस्टेंट और लिमिट, और जाके अपना लिमिट प्राइस डालो। फॉर एग्जांपल मुझे इथेरियम बाय करना है वन लाख फोर्टी थाउजेंड में, कितने का बाय करना है, तेरह हज़ार पड़े, एक हज़ार का बाय करना है, ठीक है। लगा दिया मैंने ऑर्डर। जब इथेरियम मेरे लेवल के हिसाब से मेरे लेवल पे आएगा उसी समय ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा, ऑर्डर लगा हुआ है ऑलरेडी। तो ये काफ़ी चीज़ें सिंपल हो चुकी है। अगर आप एक बिगिनर हो और ट्रेडिंग सीखना चाहते हो तो coin D C X one of the best Indian crypto currency exchange हो सकता है सीखने के लिए। बिकॉज अब भी अगर आप फ्यूचर्स में जाओगे तो लॉस होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। अगर आप कैश में रहोगे तो अगर आपकी तरफ उल्टा भी जाता है ट्रेड, ऑब्वियसली इसमें सेल तो नहीं होगा, बाई होगा, अपने बाय की और नीचे भी जाता है तो आप उसको होल्ड कर सकते हो। ये एक प्लस पॉइंट होता है और आप उसको होल्ड करके बाय करके होल्ड रख सकते हो जब तक उसका प्राइस ऊपर नहीं जाता। इसके आगे और भी वीडियोस आएंगे जिसमें मैं ट्रेडिंग की स्ट्रेटजीज आपको बताऊंगा, इंडिकेटर्स के ऊपर मैं आपको बताऊंगा कौन सा यूज़फुल है कौन सा यूज़फुल नहीं है, Crypto करेंसीज क्या होती है, बेसिक से लेके एडवांस तक सारे वीडियो चैनल पे आने वाले। तो एक बार फिर से अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लो, नहीं तो आप बहुत सारे कंटेंट पर मिस करने वाले हो। और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक करो और आपको अपकमिंग वीडियोस कौन सी टॉपिक्स पे पहले चाहिए कमेंट में बताओ, उस पर वीडियो ज़रूर लाऊंगा। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।